हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, 6 सितंबर 2018 की Prelims Updater Series में आपका स्वागत है। आज का जो पहला आर्टिकल आया है वो है इंटरनेशनल वुमेन एंटरप्रेन्योर समिट 2018 को लेके। तो कंटेक्स्ट ये है कि अभी रिसेंटली 3 से 5 सितंबर के बीच में नेपाल के काठमांडू में इंटरनेशनल वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप समिट 2018 है वो किया गया था, उसको लेके बेसिकली कंटेक्स्ट है वो आया है। तो इस बार की थीम क्या रही थी पहले तो वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। इस बार की थीम ये थी equality begins with economic empowerment. तो ये थीम हमें ध्यान है वो रखनी है। आज चलो आप कमेंट बॉक्स में ये बताना कि लास्ट ईयर जो हुआ था वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप समिट वो कहाँ हुआ था, उसके बारे में आपको बताना है कि कौन सी सिटी में हुआ था और कौन सी जगह है, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है हो जाती है। और ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है इस बार वो भी हम देख लेते हैं। देखो जो इस बार इंटरनेशनल वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप समिट 2018 है ये बेसिकली ऑर्गेनाइज किया गया है South Asian women development forum के द्वारा। अब इसके ऑब्जेक्टिव क्या है थोड़े हम वो भी देख लेते हैं कि भाई वुमेन एंटरप्रेन्योर समिट स्टार्ट क्यों किया गया है, क्या इसके बेनिफिट होने वाले हैं। देखो इसके बेनिफिट ये हैं कि जो भी वुमेन्स हैं उनको कहीं ना कहीं थोड़ा सपोर्ट दिया जाए, वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको एक तरीके से उनके जो इश्यूज हैं उनके ऊपर डिस्कस की जाए, उन्होंने कौन कौन से अचीवमेंट प्राप्त किए हैं उनके ऊपर आपस में डिस्कशन की जाए। एक तरीके से वुमेन को एम्पावरमेंट करने के लिए काफ़ी हद तक हेल्पफुल है वो रहने वाला है। तो वुमेन जो बिजनेस लीडर्स हैं उनको यहाँ पे एक जगह आने का मौका है वो मिलेगा। इसके साथ ही जो और जो प्रोफेशनल एक्सपर्ट्स हैं वो लोग यहाँ पे आएंगे और, और भी जो अदर स्टेक होल्डर्स हैं वो भी यहाँ एक साथ आके बेसिकली काम है वो करने वाले हैं। इसके साथ ही जो इनोवेटिव इकोनॉमिक्स ट्रांसफॉर्मेशन है वो भी इकोनॉमी में होंगे, मतलब वुमेन्स को बेसिकली इसमें ज़्यादा सपोर्ट है वो दिया जाएगा क्योंकि वुमेन के द्वारा हमारी इकोनॉमी में क्या क्या कंट्रीब्यूशन दिया जा सकता है, उनके द्वारा रिसेंटली क्या क्या एक्शंस हैं वो लिए जा रहे हैं, उनके ऊपर बेसिकली फोकस है यहाँ पे किया जाएगा। तो ये है बेसिकली वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप समिट का मेन मोटो, मतलब वुमेन्स को एम्पावरमेंट करने के लिए उनके द्वारा क्या क्या स्टेप लिए गए हैं इसके ऊपर डिस्कशन है वो की जाएगी। इसके साथ ही देखा जाएगा कि भाई उन्होंने पहले किस तरीके से काम किया है, अभी उनके सामने कौन-कौन से नए चैलेंजेस हैं। जैसे कि आप एग्जांपल मानो कि कोई भी नई वुमेन है उससे अपना नया बिजनेस स्टार्ट किया तो उसको स्टार्टिंग में काफ़ी सारी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है, तो उन ऐसे इश्यूज पे भी डिस्कशन की जाएगी, उनको किस तरीके से सोल्व है वो किया जा सकता है, वुमेन्स को मार्केटिंग में किस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं, ऐसे जो इश्यूज हैं उनको यहाँ पे फोकस करते हुए आगे चला जाएगा। तो ये बेसिकली थोड़ा हमें ध्यान रखना है कि किससे रिलेटेड है, क्या क्या ये चीज़ है। अब हम बात करते हैं South Asian women development forum के बारे में। देखो South Asian women development forum है यह एक ऑटोनोमस नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये भी है काठमांडू बेस्ड है। तो देखो इस बार नेपाल के काठमांडू में काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुई हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो कोलैबोरेशन है वो हुई है, तो उनके बारे में हमें जरूर ध्यान है वो रखना है क्योंकि वहाँ पे काफ़ी डिस्कशन हुई हैं, इसलिए हमारे लिए वो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। हमारे आप बोल सकते हो कि सिक्योरिटी एजेंसी के नज़रिए से भी आप देख सकते हो, हमारा पड़ोसी देश है इसलिए है और इंडिया भी उनमें शामिल है, इसलिए काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें इस बार नेपाल में काठमांडू में आयोजित है वो भी रिसेंटली की गई हैं।
इसके साथ ही देखो बात करें जो सार्क है उसके द्वारा जब उसके 2014 की जो मीटिंग थी उस सेशन के दौरान basically South Asian women development forum है इसका निर्माण है वो किया गया था। मतलब सार्क कंट्री के द्वारा इसको रिकॉग्नाइज है या मान्यता है वो दी गई है। इसके बाद ही 2014 में इसको गठित किया गया था और इसका जो मेन फोकस है वो ये रहता है कि वुमेन जो एंटरप्रेन्योर्स हैं इनका जो जो इश्यूज हैं उनको किस तरीके से निपटा जा सके, क्या क्या उनके सामने नए चैलेंजेस आ सकते हैं और किस तरीके से उनको हमें फेस आउट है तो करना है। तो इन सारे इश्यूज के लिए basically South Asian women development forum है वो बनाया गया था और उसके द्वारा इस बार का इंटरनेशनल वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप समिट है 2018 वो होस्ट है वो किया गया था। तो ये था कंटेक्स्ट और ये थी कंप्लीट न्यूज, तो उसको हमने बैकग्राउंड के साथ यहाँ पे डिस्कस है तो किया। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट देखो एक छोटी सी न्यूज है वो ये है कि रंजन गोगोई है वो एक्चुअली इंडिया के 46 चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो अभी पॉइंट है वो होने वाले हैं, अभी तक उनको पॉइंट है वो नहीं किया गया है। तो ये थोड़ा हमें फैक्ट्स के तौर पे बस इतना ध्यान रखना है। कॉलेजियम सिस्टम के तहत देखो उनकी अपॉइंटमेंट है वो की जा रही है, ये चीज़ हमें पहली बात पता होना चाहिए। चलो आप कमेंट बॉक्स में ये बताना कि कॉलेजियम सिस्टम इंडिया में कब आया था, क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में स्टार्टिंग से ही था या फिर बाद में कब पुट किया गया था इसे, और बाद में पुट किया गया है तो इसे कब पुट किया गया था उसके बारे में भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो रिसेंटली आपको पता है कि कॉलेजियम है उसके अंदर एक senior chief justice of India होते हैं, इसके अलावा चार मोस्ट जजेस होते हैं, उनके द्वारा बेसिकली कॉलेजियम के तहत अपॉइंटमेंट है वो की जाती है। तो अभी जो रंजन गोगोई हैं ये बेसिकली जो चार मोस्ट सीनियर जजेस हैं, हैं सुप्रीम कोर्ट के उनमें से एक हैं। इनकी जो अपॉइंटमेंट का काम है वो किया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा। ये कुछ बेसिक चीजें थी जो हमने यहाँ पे देखी। तो जो आपसे यहाँ पे आज क्वेश्चंस पूछे गए हैं होमवर्क के तौर पे, तो प्लीज आप उनका आंसर है वो कमेंट बॉक्स में जरूर दें। नेक्स्ट जो आर्टिकल हमारा आया है वो आया है कॉफी कनेक्ट ऐप को लेके। इसके साथ ही एक नया प्रोजेक्ट और है जिसका नाम है कृषि तरंग प्रोजेक्ट। तो ये भी हम देख लेते हैं कि कृषि तरंगा प्रोजेक्ट है क्या। देखो सबसे पहले तो हम कॉफी कनेक्ट ऐप के बारे में जानते हैं। तो यहाँ से एक चीज़ तो आपको समझ में आ गई होगी देखते ही कि कॉफी कनेक्ट ऐप मतलब कॉफी से कुछ ही रिलेटेड है। तो पहले तो हम कॉफी के बारे में ही बात कर लेते हैं। देखो इंडिया है वो वर्ल्ड में सिक्स लार्जेस्ट कॉफी प्रोड्यूसर है, ये आपको पता होना चाहिए। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, वो यहाँ पे हो जाता है। सबसे ज्यादा जो कॉफी प्रोड्यूस की जाती है वो की जाती है ब्राजील में और इंडिया आता है छठे नंबर पे। और ये चीज़ हमें थोड़ी ध्यान है वो रखनी है। और ऑल ओवर वर्ल्ड में इंडिया है वो चार परसेंट स्टेक मतलब अपने स्टेक होल्डर निभाता है कॉफी की सेलिंग या कॉफी एक्सपोर्ट करने में। क्योंकि देखो ये जो फैक्ट्स हैं दो चार, ये ऐसे ज्योग्राफी के लिए लिहाज से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वहाँ पे एग्रीकल्चर का जो पॉइंट्स है या एग्रीकल्चर का जो पार्ट है वहाँ पे इस फैक्ट्स के बारे में बेसिकली पूछा जा सकता है कि इंडिया थर्ड लार्जेस्ट है, सेकंड लार्जेस्ट है, कौन सा है। तो हमें पता होना चाहिए कि भाई कॉफी है वो इंडिया में सिक्स लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ऑल ओवर वर्ल्ड में। इंडिया में जो मैक्सिमम कॉफी है वो प्रोड्यूस की जाती है 54% जो कॉफी इंडिया की है वो प्रोड्यूस की जाती है कर्नाटका में, इसके बाद में केरला में और तमिलनाडु में। मतलब ये बेसिकली साउथ इंडिया में कॉफी है उसका मैक्सिमम प्रोडक्शन है वो किया जाता है।
कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार कॉफ़ी और चाय तो एक जैसी है, तो हो सकता है कि नॉर्थ ईस्ट में आसाम में होती होंगी, ऐसा नहीं है। कॉफ़ी है वो बेसिकली साउथ एशिया में ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की है वो होती है, क्योंकि कॉफ़ी को काफ़ी गर्मी और बारिश दोनों चीज़ों की ज़रूरत है वो होती है। इसलिए जो पर्याप्त आप बोल सकते हो कि जो अनुकूल माहौल बोल सकते हो, इन्वायरमेंट है, वो बेसिकली कर्नाटका, केरल और तमिलनाडु में इनके लिए पाया जाता है। तो ये कुछ फैक्ट हमें ध्यान है वो रखने हैं। इसके साथ ही इंडिया जो कॉफ़ी प्रोड्यूस करता है उसका जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट है वो क्या जाता है इटली में, इसके बाद में रसिया में और तीसरे नंबर पे जर्मनी में। मतलब इंडिया बेसिकली तीन कंट्री को सबसे ज़्यादा कॉफ़ी एक्सपोर्ट करता है, वो भी हमें ध्यान है वो अपने कौन कौन सी कंट्री को। अब हम देखते हैं कॉफ़ी कनेक्ट ऐप के बारे में। देखो जो कॉफ़ी कनेक्ट ऐप है ये बेसिकली बनाया गया है कॉफ़ी बोर्ड और इंडिया का जो national institution for smart government है इनके द्वारा। तो ये सब तो आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, बस एक फैक्ट ये ध्यान रखना कि जो कॉफ़ी कनेक्ट ऐप है ये basically commerce and industry ministry के अंडर आता है। ये चीज़ ध्यान है वो आपको रखनी है, क्योंकि यहाँ पे आपको लग सकता है कि यार एग्रीकल्चर सेक्टर वगैरह होगा तो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री वगैरह, ऐसा नहीं है, ये कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के अंतर्गत है वो आता है। और ये कॉफ़ी कनेक्ट जो ऐप है इसके बेनिफिट ये होंगे कि जो कॉफ़ी के जो आप बोल सकते हो कि जो लोग कॉफ़ी प्रोड्यूस करते हैं या कॉफ़ी के जो बाग वगैरह लगाते हैं उनको आपस में एक जगह इकट्ठा किया जाएगा, उनके बीच में वैल्यू चेन क्रिएट की जाएगी। इसके साथ ही उनको वर्किंग जो एफिशिएंसी है उसको इम्प्रूव किया जाएगा, जियो टैगिंग वगैरह की हेल्प से कहीं ना कहीं उनकी क्वालिटी को और ज़्यादा इनहेंस है या उनकी मार्केटिंग वगैरह है वो की जाएगी। इसके साथ ही आप बोल सकते हो कि जो कॉफ़ी का जो प्लांटेशन होता है उसमें कहीं ना कहीं काफ़ी कोलेब्रेशन देखने को मिलेगा और जो कई बार सब्सिडी दी जाती है उसको भी, उसमें भी ट्रांसपेरेंसी है उसको बरकरार रखने के लिए कॉफ़ी कनेक्ट ऐप है वो काफ़ी हेल्पफुल है वो रहने वाला है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट हमने इसके बारे में देखे। देखो मिनिस्ट्री थोड़ी आपको यहाँ पे कंफ्यूज है वो कर सकती है, तो थोड़ा इसका ध्यान जरूर रखना है। इसके बाद में हम देखते हैं कृषि तरंगा प्रोजेक्ट के बारे में। तो वो कृषि तरंगा जो प्रोजेक्ट है ये बेसिकली इसका मेन मोटो ये है कि जो भी मतलब कॉफ़ी की फार्मिंग वगैरह करते हैं, कॉफ़ी का प्लांटेशन वगैरह करते हैं लोग, उनको कोई भी कस्टमाइज इन्फॉर्मेशन चाहिए, मतलब उनको अपने प्रॉपर खेत के अकॉर्डिंग उनके जो भी बाग वगैरह हैं उनके अकॉर्डिंग उन्हें इन्फॉर्मेशन चाहिए यार हमारे बाग में ये इश्यू हो रखा है, इनके बाग में ये इश्यू है गार्डन वगैरह में, तो उसके लिए उनको कस्टमाइज इन्फॉर्मेशन है, उनको कस्टमाइज सर्विस है वो दी जाएंगी। मतलब उनकी हर एक प्रॉब्लम के लिए उनको अलग से सॉल्यूशंस है वो दिए जाएंगे। और इसी तरह से उनकी जो प्रोडक्टिविटी है और जो उनकी क्वालिटी भी आप बोल सकते हो यहाँ पे, इसके साथ ही जो उनका प्रॉफिटेबल या प्रॉफिटेबिलिटी होगी, मतलब उनका जो आप बोल सकते हो कि उनको प्रॉफिट होने की बात है वो भी यहाँ पे इम्प्रूव है वो की जाएगी। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उनको सपोर्ट है वो दिया जाएगा ताकि उनको कभी भी कोई इश्यू आता हो कॉफी से रिलेटेड तो वो वहाँ पे फार्मर्स वगैरह उनसे आपस में कनेक्ट करके और अच्छा सोल्यूशन वहाँ पे पा सकते हैं। तो दोनों ही प्रोजेक्ट हमें ध्यान रखने हैं। कृषि तरंगा प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है, कॉफी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं कि यार ग्रीन रिवोल्यूशन वगैरह ऐसा कुछ तो है नहीं ना, तो ये फैक्ट हमें थोड़ा ध्यान है वो रखना है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल आया है वो बेसिकली आया है काजिंड के बारे में। तो देखो काजिंड 2018 है, यह एक मल्टीलेटरल सॉरी इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये चीज़ हमें ध्यान वो रखनी है। और इसका अभी रिसेंटली थर्ड एडिशन है वो कजाकिस्तान में होस्ट है, कजाकिस्तान के द्वारा होस्ट है वो किया जा रहा है। 10 से 23 सितंबर के बीच में कजाकिस्तान में बेसिकली ये एक्सरसाइज है वो की जाएगी। बस ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि काजिंड है वो इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज है, इतना ही बहुत है यूपीएससी के लिए। इसके अलावा बाकी यूपीएससी नहीं पूछती कि कब आयोजित वगैरह किया गया। एक ये ध्यान रख लेना है कि 2017 का जो एडिशन था वो इंडिया में होस्ट किया गया था और 2018 का कजाकिस्तान में। हर साल बेसिकली होस्ट है वो किया जा रहा है और अभी तीसरा एडिशन इसका होस्ट है वो कजाकिस्तान के द्वारा किया जा रहा है। छोटी सी न्यूज़ थी तो थोड़ा हमें एक्सरसाइज के बारे में ध्यान है वो रखना है। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो है सुपर बग्स के बारे में। तो पहले तो हम ये जानते हैं कि सुपर बग्स होते क्या हैं आखिर, क्योंकि सबसे बड़ी बात तो ये है कि सुपर बग्स के बारे में देखो, जिस तरीके से कई बार कहते हैं ना टीचर्स की यार बच्चा काफी चिकने घड़े हो गए हैं, किसी भी बात का असर नहीं होता है, सेम वही हालत है सुपर बग्स की। जिस तरीके से देखो जब भी हम कोई मेडिसिन वगैरह लेते हैं तो मेडिसिन हमारे लिए काफी हेल्पफुल है, वो बेसिकली यहाँ पे हो जाती हैं। जैसे आप ये मानो कि हमारी बॉडी में कोई भी बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो गया, हमारी बॉडी के अंदर हम क्या करेंगे, कोई ना कोई मेडिसिन लेंगे ताकि उसकी हेल्प से बैक्टीरिया को काउंटर है वो किया जा सके। बट आप एक चीज़ ये देखिए, बाई चांस अगर वो जो बैक्टीरिया है वो एक तरीके से चिकना घड़ा बन जाए, मतलब उस पर कोई भी मेडिसिन का असर ही नहीं हो रहा है, जो भी हम ड्रग्स वगैरह ले रहे हैं, मेडिसिन ले रहे हैं, एंटीबायोटिक वगैरह ले रहे हैं, उसका कोई असर नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि उसने एक ऐसा रेजिस्टेंस तैयार कर लिया, अपने खिलाफ एक आवरण सा तैयार कर लिया कि जो भी मेडिसिन दे रहे हैं उसका कोई इफेक्ट उस पर नहीं हो रहा है। तो वो कंडीशन हो जाएगी उस बैक्टीरिया के लिए सुपर बग्स, मतलब वो सुपर बग बन जाएगा, उसके ऊपर कोई मेडिसिन का इफेक्ट है वो नहीं हो रहा है। तो एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि सुपर बग्स क्या होते हैं, वो होते हैं जो बैक्टीरिया पर ड्रग्स का कोई भी इफेक्ट नहीं होता है, वो होती है सुपर बग्स। अभी देखो रिसेंटली जो कंटेक्स्ट आया है वो है M R S A super bugs के बारे में। तो एक तो ये थोड़ी यूपीएससी पूछ सकती है कि M R S A recently news में था तो किससे रिलेटेड क्या चीज़ है, कोई मिशन वगैरह है नासा का, कोई प्रोजेक्ट वगैरह है, तो ये थोड़ा हमें ध्यान है वो रखना है। देखो एम आर एस ए की फुल फॉर्म हुआ है मेथिसिलिन रेसिस्टेंस स्टोफिलोकोकस ऑरियस। तो ये चीज़ हमें ध्यान है, फुल फॉर्म में याद रखने की जरूरत है वो नहीं है, बस इतना ही पता होना चाहिए कि एम आर एस है वो एक सुपर बग्स है। अभी रिसेंटली कंटेक्स्ट इसको लेके ये आया था कि जो ये आपने देखा अभी रिसेंटली स्टोफिलोकोकस ऑरियस है, ये जो मतलब आप बोल सकते हो तरीके से सुपर बग है, इससे की एक दूसरी वेराइटी और है जिसका नाम है स्टोफिलोकोकस एपिडर्मिडिस। तो ये बेसिकली है, ये भी रिसेंटली न्यूज में आया था क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के जो साइंटिस्ट हैं, रिसर्चर्स हैं, उन्होंने कहा कि इसका जो इन्फेक्शन है वो बहुत तेजी से फैल रहा है, तो उसको लेके न्यूज में आया था। तो हमें ध्यान रखना है कि एम आर एस ए क्या है, इसके साथ ये ध्यान रखना है कि स्टोफिलोकोकस एपिडर्मिडिस है क्या, ये भी यूपीएससी बेसिकली पूछ सकती है। जैसे कि आपको दूसरा एग्जांपल बताऊं सुपर बग्स का, एक ई कोली का नाम आपने सुना होगा, वो भी एक सुपर बग्स ही है। तो उसी तर्ज पे सुपर बग वगैरह है, ये भी रिसेंटली न्यूज में थे। कई बार क्या होता है देखो, ये जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं ना, ये अपने डीएनए में एक तरीके से म्यूटेशन ले आते हैं, मतलब डीएनए में अपने चेंजेस ले आते हैं और इन पे जो मेडिसिन होती है उसका इफेक्ट नहीं होता है।
अब आपके दिमाग में आया होगा कि फिर आखिर ये बनते कैसे हैं। देखो बेसिकली जो सुपर बग्स हैं इनके बनने की एक सबसे बड़ी कंडीशन यही होती है कि जो भी हम एंटीबायोटिक ले रहे हैं या तो वो एंटीबायोटिक का जो भी कोर्स है वो पूरा नहीं ले रहे होते हैं, या फिर हम बार बार चेंज कर रहे होते हैं। जैसे कि डॉक्टर ने कहा कि आपको ये मेडिसिन लेनी है और हम बार बार उस मेडिसिन को चेंज कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में सुपरबग बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। या फिर डॉक्टर ने, जैसे कि टीबी के लिए एग्जाम्पल बताऊँ कि टीबी के लिए डॉक्टर ने दिया ट्रीटमेंट कि आपको छः महीने तक ट्रीटमेंट लेना है, बट आपने दो महीने ट्रीटमेंट लिया, तीन महीने लिया, छोड़ दिया, तो उस कंडीशन में सुपरबग है वो बन जाते हैं। ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है। देखो बेसिकली इसका सॉल्यूशन यही है कि जितना हो सके एंटीबायोटिक मेडिसिन है इनसे बचा जाए, वही इसका सबसे बड़ा इलाज है। बाकी देखो साइंटिस्ट टाइम टू टाइम इसकी रिसर्च वगैरह कर रहे होते हैं, तो सुपरबग हमें ध्यान है वो रखना है। अभी रिसेंटली एम आर एस से क्या था ये यूपीएससी पूछ सकती है। नेक्स्ट जो एक छोटी सी न्यूज आई है वो आई है इंडियन रूफ टर्टल के बारे में। तो इंडियन जो रूफ टर्टल है ये बेसिकली इंडिया के जो साउथ एशिया के जो रिवर्स हैं मेन मेन रिवर उनमें बेसिकली पाया जाता है। कोई इंडेंजर्ड वगैरह नहीं है। कंटेक्स्ट बस अभी इसका ये था कि वेस्ट बंगाल में एक्चुअली एक तालाब था, वहाँ पे काफ़ी जो श्रद्धालु वगैरह आते हैं उनके द्वारा अगरबत्ती काफ़ी सारा कचरा ऐसा फेंका गया, उसकी हेल्प से काफ़ी टर्टल की मौत हो गई और काफ़ी ज़्यादा खतरा उनके लिए बढ़ गया। तो थोड़ा हमें ये ध्यान रखना है कि इंडियन रूफ टर्टल वगैरह के बारे में। तो एक तो यूपीएससी ऐसे पूछ सकते हैं कि क्या है इंडेमिक वगैरह है, तो ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि यह साउथ एशिया की मेन मेन जो रिवर्स है इंपॉर्टेंट उन रिवर में बेसिकली पाया जाता है। इसके साथ ही इसे पालतू या मतलब घरेलू डोमेस्टिक यूज में बेसिकली किया वो जाता है और लिस्ट कनकन लिस्ट में शामिल है आईयूसीएन की, मतलब खतरा वगैरह इस पर ज़्यादा कुछ है नहीं। तो ये कुछ बेसिक से फैक्ट्स हैं वो हमें थोड़े यहाँ पे ध्यान है वो रखने हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आया है धर्मा मस्टर्ड हाइब्रिड इलेवन के बारे में, डी एम एच इलेवन। तो यूपीएससी तो डायरेक्टली यही पूछ सकती है कि डी एम एच इलेवन क्या है, रिसेंटली कोई क्या मतलब बैंगन की कोई हाइब्रिड फसल है वगैरह क्या है। तो ये हमें ध्यान रखना है कि डी एम एच है वो इलेवन, वो बेसिकली सरसों जो मस्टर्ड होती है उसकी हाइब्रिड मतलब आप बोल सकते हो कि उसी की हाइब्रिड क्वालिटी है जो कि इंडिया के जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है उसके द्वारा डेवलप है वो की गई है। और अगर इसको अप्रूवल मिल जाता है तो यह इंडिया की पहली ट्रांसजेनिक आप बोल सकते हो कि खाद्य फसल है वो होने वाली है। तो ये चीज़ हमें थोड़ा सा फैक्ट है वो ध्यान है वो रखना है। तो ये तो थी आज की हमारी डिस्कशन। अब एक बार हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले देखो हमने डिस्कस किया इंटरनेशनल वुमेन्स इंटरप्रेन्योरशिप समिट 2018 के बारे में, जो कि नेपाल में South Asian women development forum के द्वारा होस्ट है वो किया गया था। इसके साथ ही हमने देखा कि इंडिया के जो भी जो फोर्टी सिक्स जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो बेसिकली होने वाले हैं रंजन गोगोई। तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है। अपॉइंटमेंट की सिस्टम आपको पता है कॉलेजियम के तहत है वो होती है। क्वेश्चन जो आपसे पूछा था वो आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। इसके साथ ही हमने देखा कि कॉफी प्रोडक्शन में इंडिया के क्या हालात हैं और अभी इंडिया में रिसेंटली कॉफी कनेक्ट ऐप है वो लॉन्च किया गया। इसके साथ ही कृषि तरंगा प्रोजेक्ट के बारे में हमने डिस्कस है वो किया।
इसी के साथ हमने एक देखा था कि काजिंड है 2018, वो उसका एडिशन बेसिकली कजाकिस्तान में होस्ट है, वो इस बार किया जा रहा है। इसके बाद हमने सुपर बग्स के बारे में जाना कि सुपर बग्स क्या है। M R S A recently super bugs news में था। इसके साथ ही हमने देखा कि स्टाफिलोकोकस एपिडर्मिडिस है, ये भी एक नया जो सुपर बग है, इसके बारे में न्यूज में आई थी। इसके साथ ही हमने देखा कि इंडियन रूफ टर्टल है वो कोई इंडेमिक वगैरह नहीं है, लिस्ट कंकर्न लिस्ट में शामिल है आईयूसीएन की, और इसे पालतू तौर पे भी रखा जाता है। इसी के साथ हमने लास्ट में डिस्कस किया कि धर्मा मस्टर्ड हाइब्रिड DMH11 है, वो एक मस्टर्ड की एक हाइब्रिड क्वालिटी है जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के द्वारा डेवलप है वो की गई थी। तो फिलहाल के डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.